Hey guys, this is Preeti आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं 4th September के Current Affair इसमें जो भी important questions होंगे उसको हम लोग इस वीडियो में cover करेंगे वीडियो को सुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रस करें साथी साथ आप हमारी वेबसाइट www.study91.co.in से Current Affair में पढ़ाये गए सभी question का mock test वहाँ पर आप दे सकते हैं और PDF डाउनलोड करके blog भी पढ़ सकते हैं तो आईए सुरू करते हैं topic को सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कल के पूछेगे question के तो काफी लोग ने इसका सही answer भी दिया मो सरकार पहल की घोषना किस ने किया तो इसकी घोषना किया था ओडिसा government ने किस ने किया है ओडिसा government ने मो सरकार पहल की घोषना किया है अब हम लोग बात करते हैं चार सितंबर के पहले question की तो चार सितंबर का पहला question है समुद्रियान mission का संबंद किस देश से है तो यहाँ पे समुद्रियान एक mission है जिसको launch किया गया है भारत के दौरा ठीक है किसके दौरा भारत के दौरा अच्छा इसके अंतरगत किया क्या जाएगा तो भारत साल 2022 बात आई है यहाँ पे 2022 तो तुरंत हम लोग पहले revise कर लेते हैं कि 2022 हमारे लिए important है और एक वज़ा से मैंने आपको बताया था कि 2022 में इसरो के दौरा mission गगन यान launch किया जाएगा जिसमें भारती अंतरिछ जो हमारी agency है उससे भारती अंतरिछ यात्रियों जिनको वियोम नौट बोला जाता है उनको अंतरिछ में भेजा जाएगा और उनको ट्रेनिंग कौन देगा उनको ट्रेनिंग देगा रश्या याद व्यक्तियों को एक लोग को इन तीनों को आकास में भेजा जाएगा और इन तीनों को भेजा जा रहा है गहराई में मतलब समुद्र की गहराई में तो याद रखेगा ठीक समुद्रयान और गगनयान अगर आप mission का नाम भी देखे तो वो भी काफी similar है ठीक है तो इसमें कि या क्या जाएगा कि तीन व्यक्तियों को समर्शीबल वीकल से समुद्र की 6000 मेटर या फिर 6 किलो मेटर की गहराई में भेजना चाहता है या श्वदेश निर्मित होगा समर्शीबल वेकल जो की 6 किलो मेटर की गहराई में 72 घंटे तक चल सकता है मतलब 3 दिन तक चल सकता है चलिए, अब हम लोग बात करते हैं, दुनिया की जितनी भी विक्सित देश हैं, वो इस तरह के मिशन को अंजाम दे चुके हैं, अच्छा एक चीज आपने नोटिस किया, कि जो अंतरिच में भेजने की बात हो रही है, ये भी सभी विक्सित देश कर चुके, आप सोच रहे हो होगा कि इसरो भेजेगा अंतरिच में, ये याद रखेगा, चीज, तो जो भी विक्सित देश हैं, वो ऐसे मिशन को अंजाम दे चुके हैं, लेकिन भारत विकास सील देशों में ऐसा करने वाला पहला देश हो सकता है, चीज, अब यहाँ पे बात आई है, समुद्र की, त चीज, बात करते हैं, लोग अगले क्वेशन की, हाल ही में, इलेक्टर वेरिफिकेशन प्रोग्राम का सुबारम किसके द्वारा किया गया है, यहाँ पे है, इलेक्टर वेरिफिकेशन प्रोग्राम, तो इसको सुरू किया गया है, चुनाओ आयोक के द्वारा, किसके द्व से लेकर के 15 सितम अक्टूबर के बीच चलेगा मतलब लगभग देड़ महीने या चलेगा और इसके अंतरगत प्रतेक परिवार के एक व्यक्ति को यूजर नेम और पासवर्ड मिलेगा जिसका उपयोग करके वो अपने परिवार के मदाता सूची से जुड़ी सारी जानकारी देख पाएगा और उसको जहां भी गलती दिखेगी उसमें सुधार करा सकेगा तो ये काफी अच्छी चीज है एक से लेकर के 15 अक्टूबर तो आप लोग को भी मिलेगा यूजर आटी पासवर्ड आप लोग भी इसको सही करा सकते हैं चले नेक्स प्रेशन की बात करते है हाल ही में इस सोस द्वारा ग्लोबल हैपनेस सर्वे इस हैपनेस सर्वे को आप लोग जो हैपनेस सर्वे जो जारी किया जाता है में जिसमें फिनलैंड नमर उससे बिल्कुल मत कन्फ्यूज करिएगा इस चीज को याद रखे गया या किसके द्वारा जारी किया गया इस सो पुछकांक में भारत को कौन सी रैंकिंग दी गई तो भारत देखी इसमें नवे नंबर पे है जबकि जो संयुक्त राष्ट्र द्वारा सलाना हैपनेस रिपोर्ट जारी की जाती है जो आज तक हमारे एकजाम में पूछता था कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी हैपन चलिए नेक्स बात करते हैं हाल ही में उपर राश्पती ने किस राज्य में देश की सबसे लंबी विद्धुती कृत सुरंग का उधगाटन किया है तो वर्तमान में हमारे उपर राश्पती हैं वैंकेया नाइडू और इन्हों ने आंध प्रदेश में सबसे लंबी लंबाई कितनी होगी तो 6.7 किलोमेटर होगी इसकी लंबाई और वैंकेया नाइडू ने इसे इंजीनियरिंग का चमतकार कहा है याद रखेगा अच्छा अगर बात आती है उपर राश्पती की तो उपर राश्पती क्रमान उशार्देश के कौन से नंबर के उपर राश राश्पती होते हैं उनको क्या होते हैं ये राज सभा के सभापती होते हैं ठीक और जो हमारे उपर राश्पती वैंकेया नाइडू केंद्री ग्रे मंत्री अमिस्सा ने इनके उपर एक पुस्तक का नावरड किया था जो पुस्तक का नाम है लिस्टनिंग लर्निंग एन लीडिंग जिसमें इनके दो साल के कारेकाल में जो भी चीजे होई है उनको डिस्क्राइब किया गया है अब बात आई है आंध प्रदेश की तो आंध प्रदेश की कैपिटल इसमें क्या है है हैदराबाद और प्रस्तावित क्या है अमरावती अच्छा आंध प्रदेश क्या है आंध्रप्रदेश में खुला है काफी इंपोर्टेंट है और आंध्रप्रदेश की प्रस्तावीत कैपिटल अमरावती को जेस्टिस सिटी कहा जाता है ये भी याद रखेगा अब बात आई है कि यहां के मुख्य मंत्री कौन है तो मुख्य मंत्री है जगन मोहन रड़ी औ नेक्स्ट क्रेश्चन है हमारा भारती रेलवे की इतिहास पर एशॉर्ट हिस्ट्री ओफ इंडियन रेलवेज बुक का नाम है किसके द्वारा लिखा गया है तो इस पुस्तक को लिखा गया है राजेंद्र बी अलेकर के द्वारा किसके द्वारा राजेंद्र बी अलेकर क द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है अच्छे इसमें बताया क्या गया है वो भी पढ़ लेते हैं तो 1830 के दसक से ले करके बुलेट ट्रेन तक की योजना का जिक्र किया गया है आपको पता है भारत में रेलवे का जनक किसे कहा जाता है तो लाट डल होजी को कहा जाता है इसने पहली रेल चलाई थी मुंबई से थाड़े के बीच कब चलाई थी अठारा सो तेरपन में चलाया था ओके चलेए नेक्स्ट क्वेशन की बात करते हैं अच्छा रेलवे की बात आई है तो ये बताईए कि इसमें भारत की सबसे तेट चलने वाले ट्रेन कौन सी है और उसके जो डब्बे बने हैं जो कोच बने हैं वे कहां की फैक्टरी में बने हैं ये कमेंट बॉक्स में आप बताईएगा आपसे जो भी क्वेशन किया जाता है आपको I think उसका अंसर देना चाहिए क्योंकि अगर आप regular basis पे current affair पढ़ रहे हैं तो आपको आपकी knowledge भी चेक कर पढ़नी चाहिए क्योंकि पढ़ने का क्या मतलब है जब याद ही नहीं रहेगा चलिए next question के बात करते हैं किस भारती महिला निसाने बाज ने ISSF विश्व कप में gold medal जीता अब maximum लोगों के mind में चल रहा होगा मनु भाकर क्योंकि काफी दिन से हम लोग क्या पढ़ रहे थे मनु भाकर सौरप चौधरी लेकिन यहाँ पे एक नया नाम आया है SS20 देश्वाल का यह आप image देख सकते हैं SS20 देश्वाल का इन्होंने ISSF में जीता है gold medal जीता है यह ब्राजील के प्रशिद सहर रियो डी ज टोक्यों में होने वाला जो 2020 का ओलंपिक खेल है उसमें भारत को 9 कोटा भी दिलाया है इसमें एक question important है कि टोक्यों ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारती खिलाड़ी कौन बने हैं तो केटी एरफान बने हैं ठीक है याद रखेगा अगला question हमारा हाल ही में पहली plastic मुक्त बॉलिवूड फिल्म कौन बनी है इस समय आप देख रहे होंगे न एक तो GI टैग हो गया एक तो ये plastic मुक्त वाला ये तो बहुत ज़्यादा चल रहा है कि plastic मुक्त एक कौन सा sector बनने वाला है या कौन सी country बनने वाली है रीजन रीजन ये है कि plastic pollution पे ध्यान ना देने की वज़ा से इतनी तेजी से ये बढ़ा है कि आज उसका result सबको देखने को मिल रहा है समुद्रों में देखा जाए तो सबस्यादा कच्रा कौन सा है plastic कच्रा या फिर electronic कच्रा तो इन सभी को कम करने के लिए इस तरह के कदम उ 2019 से हम एकल single use वाली plastic का प्रियोग नहीं करेंगे याद रखेगा और यहां पर आप देखिए एक movie भी आ गई है तो इस movie का नाम क्या है कूली नंबर वन अब इसको आप गोविंदा की कूली नंबर वन से मत compare करिएगा यह अभी वरुन धवन की आने वाली movie है ठीक इसमें क्या है कि डेविड धवन के दौरा इसको निर्देशित क्या गया है और इन्होंने इस पहल में एक नई चीज आड़ की है कि हम ऐसी movie भी बनाएंगे जो की एकल सिंगल यूज वाली प्लास्टिक नहीं यूज की गई इस पूरे movie में इस film के निर्देशक कौन है डेविड धवन इनके द्वारा इस पहल की सुरुवात की गई है क्योंकि PM ने स्वतंता दिवस के भाशर में कहा था चीक चलिए बात करते हैं अगल पूछूंगी सोच लिजे कि कौन से क्वेश्चन मैं पूछने वाली हूँ यहाँ पर बात आई है कि किस कंपनी के साथ समझोता किया है तो Reliance के साथ बांगलादेश ने गैस आधारित बिजली संयंत्र अस्थापित करने के लिए समझोता किया है इस समझोते के अनुसार Reliance कंपनी के सायोग से धाका के पास मेगनाथ में 2022 तक साढ़े 700 मेगा वाट का एक गैस आधारित संयंत्र अस्थापित किया जाएगा अब आई है बात बांगलादेश की तुसकी कैपिटल है धाका मुद्रा है टका राश्ट्री गान है आमार सोनार बांगला पीम है सेख हसीन अच्छा पते हैं सेख हसीना नदियों से संबंधित जल विवात के लिए कब भारत का विजिट करने वाली है वाली है बांगलादेश की लोग एस के खादान जो मिली पहली वो कहां पर है तीसरा है कि बांगला देश में कहां पर बर्न जो प्लास्टिक सर्जरी का सबसे नाजकुर में मिला है इसको याद रखे इसके अलावा बात आई है यहाँ पर ढाका की तो जो बर्न और प्लास्टिक सरजरी संस्तान है वो ढाका में खोल रहा है इसके अलावा बांगला देश ने नदियों को कानूनी व्यक्ति का दर्जा दे दिया है याद रखेगा चलिए अगला क्वेशन है हमारा इस्टर्न एकोनॉमिक फोरम की पांचमी बैठक निमनलिखित में से किस देश में आयोजित की जा रही है तो इसको कहां पर आयोजित किया जा रहा है इसको आयोजित किया जा रहा है रश्या में विदेश मंत्राले ने 20 सितंबर 2019 को इसकी घोशना किया है कि 20 सितंबर को इसका आयोजन किया जाएगा और इसके दो मुख्य उद्देशों में से एक है कि प्रधान मंत्री को पूर्वी आर्थिक मंच में मुख्य अथिति के रूप में सामिंग होने है तू आमंत्रित करना वे रूसी राष्टपती पुतिन के साथ 20 वी वार्षिक द्वी पच्छी सिकर बैठक भी करेंगे याद रखेगा इस मंच की असापना कब हुई थी? 2015 में किसने किया था? राष्टपती ब्लादमीर पुतिन ने रश्या के राष्टपती है और इस फोरम के या पाँचवा आयोचन है चलिए अगला क्वेशन है हमारा हाल ही में किस देश के राष्टपती द्वारा की गई एक गोशना के अनुसार बोर्नियों दीप के पूर्वी काली मंतन प्राम्त को देश की नई राजधानी बनाया जाएगा तो अगर आप करेंट अफेर पढ़ते हुँगे तो इसका अनसर आप तुरंट सोच लिए हुँगे यहां पर हमारा सही अनसर क्या होगा इंडोनेश्या क्यूंकि मैंने आपको पढ़ाय था कल परसो में कि इंडोनेश्या क्या करने वाला है जो अपनी राजधानी बनाएगा वो कहाँ बनाएगा बोर्णी ओद्विप बनाएगा इसको याद रखेगा बहुत इंपोर्टेंट है तो बोर्णी ओद्विप और अगर अब आपसे पूछे कि स्वरी इंडोनेशिया हमारा तो इंडोनेशिया का करेगा काली मंतन को बनाया जाएगा जो कि बोर्णी ओद्विप से जकार्ता से लगबग 1400 किलोमेटर द्विप है बोर्णी ओद्विप और यहीं पर है काली मंतन की बात करें तो यहां खनीज सम्रिद एरिया है पूरा और वर्सा वनों द्वारा आजच्छा दित है नेक्स क्वेशन अब हम हमारा क्वेशन समाप्त हो गया अब हम लोग कल के क्वेशन का रिवीजन कर लेते हैं तो पहला क्वेशन हमारा हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन बने हैं यहां पर बने हैं बंडारू दत्तात्रिय बने हैं हिमाचल प्रदेश के नए राज्यपाल नेक्स है हमारा फ ह्मारा है कि सितंबर 2019 को किस रूप में मनाय जाने की घोषना की गई तो इसको राश्ट्रिय पोश्ड माह के रूप में मनाय जाने की घोशना की गई है हुँ अगला क्वश्ण है हमारा अच्छा यह किस से संब्दित है यह रेलवे से संब्दित है किस देश ने Space Comm Space Command लॉंच करने की घोषना किया है अमेरिका ने इसकी घोषना किया है फिर हमारा की T20 में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेदबाज कौन बने है लसित मलिंगा इसके पहले कौन थे साहिद आफ्रीदी यूएन सीडी के कौफ 14 के 14 सत्र की मेचवानी कौन करेगा तो भारत करेगा अब आपके लिए question है तो आप तभी को इसका answer पता चल गया अच्छा आप मुझे बताईएगा कितनी राज्यों में राज्यपाल चेंज हुए हैं और जो नए राज्यपाल बने हैं उनका नाम अब यह हो गया आपके पास पास question हो गया तोटल इसको आपको बताना है अब बात करते हैं लोग अपने वेबसाइट की तो मैं आपसे बता देऊं कि आप यहां पर जा करके वेबसाइट पे www.study91.co.in पे जा करके आज जो भी current affair आपने पढ़ा है आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं प्रैक्टिस करने से होगा क्या कि आपका maximum दो से तीन मिनट जाएगा लेकिन आपको questions और answer दोनों याद हो जाएंगे एक बार पढ़िए फिर प्रैक्टिस करिए डेली का डेली अपलोड होता है वहाँ पर आप चारोड प्रैक्टिस करिए future के लिए आप revision करने के लिए PDF डाउनलोड करिए या फिर डरेक्ली जा करके blog पढ़िए आप PDF तो तो आप डाउनलोड करते हैं करिए आप डरेक्ली बलॉग पढ़िए बलॉग में आपको कहा रह बोले डेली अप्डिट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरू क्लिक करें थैंक यू फ्रेंस थैंक यू सो मच